शरद पवार आज दोपहर दो बजे ED दफ्तर के समक्ष पेश होने वाले हैं। आपको बता दें कि मुंबई के ED दफ्तर के पास जो सुरक्षा है वो कड़ी कर दी गई है।
ED दफ्तर के आसपास के सात थाना क्षेत्रों में धारा 144 लागू की गई है। साथ ही साथ आपको बता दें कि Ncp के जो कार्यकर्ता हैं वो जुट सकते हैं ED दफ्तर के सामने। इसी को देखते हुए एहतियात बरते जा रहे हैं पुलिस की तरफ से।
और इधर मुंबई में ED दफ्तर के बाहर से हमारे सहयोगी विकास श्रीवास्तव की रिपोर्ट देखिए।
मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में एनसीपी प्रमुख शरद पवार के खिलाफ मामला दर्ज होने के बाद महाराष्ट्र की राजनीति गर्मा गई है। इस मामले में शरद पवार को आज मुंबई में ED के दफ्तर के सामने पेश होना है, लेकिन इस पूरी घटनाक्रम के बाद जिस तरीके से Ncp के कार्यकर्ताओं ने विरोध जताया था, उसको देखते हुए ED दफ्तर के बाहर पुलिस का डिप्लॉयमेंट जो है वो काफ़ी बढ़ा दिया गया है। एक अच्छी खासी मौजूदगी इस समय ED के बाहर, ED दफ्तर के बाहर पुलिस की देखने को मिल रही है और पूरा परिसर ही दरअसल खाली कर दिया गया है। यहाँ पर धारा 144 लगा दी गई है, मतलब किसी भी किस्म का जन जमाव यहाँ पर नहीं हो सकता। Ncp के कार्यकर्ता विरोध करेंगे, इस अंदेशे की वजह से ये कदम उठाए गए हैं। वैसे मैं बता दूं कि शरद पवार के भतीजे अजीत पवार के खिलाफ इस मामले में पहले से ही एफआईआर दर्ज थी। इसके अलावा महाराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक से जुड़े हुए जो उनहत्तर लोग थे वो भी इस एफआईआर में शामिल थे, लेकिन जब शरद पवार का नाम उठकर इस एफआईआर में शामिल किया गया तब जाकर जैसे महाराष्ट्र की राजनीति में भूचाल सा आ गया। Ncp का ये कहना था कि ये समूची जो कार्रवाई है ये राजनीतिक प्रतिद्वंदिता, द्वेष और वैमनस्य की वजह से की गई है, जबकि सरकार का ये दावा है कि ये सब कुछ हाईकोर्ट के निर्देश पर हो रहा है और इसको राजनीतिक चश्मे से नहीं देखा जाना चाहिए। लेकिन आज चूंकि शरद पवार जो कि एक राजनीतिक दिग्गज हैं, एक बड़ा नाम है भारतीय राजनीति के पटल पर, वो इसमें पेश होंगे। एक राष्ट्रीय स्तर की पार्टी का अध्यक्ष पेश होता है ED में के दफ्तर में पूछताछ के लिए, इसी वजह से पुलिस की तरफ से भी एहतियात बरते जा रहे हैं। सबकी नज़रें इस पर टिकी हुई हैं कि इस मामले में ED अपनी कार्रवाई को किस तरीके से आगे बढ़ाती है। Video जर्नलिस्ट स्वप्निल के साथ विकास श्रीवास्तव, न्यूज़ नेशन, मुंबई।